Hi guys, welcome back to my channel Prerana's good life. आज मैं रेसिपी लेकर आई हूँ, वो है कि Lauki ki Kheer. वो भी मैंने इधर चीनी यूज़ नहीं कर रही हूँ, इधर जो मैं जैगरी यूज़ की हूँ। देखिए मैंने लौकी ली हूँ, इसमें थोड़ा आधा ले रही हूँ मैं, उसको स्किन निकाल के थोड़ा ग्रेट करके रख दीजिए साइड पे। चलिए हम लोग आज खीर कैसा बनाते करके मैं दिखाती हूँ। मैंने इधर एक पैन ली हूँ, उसमें आ, मैं टू टेबल स्पून तक घी ऐड की हूँ। घी गर्म होने के बाद मैंने इधर टू टेबल स्पून कैशू नट्स ली हूँ, आपको चाहिए तो ज़्यादा भी ले सकते हैं आप। मैंने इधर बस करके इतना ही ली हूँ। उसको थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कीजिए, ज़्यादा ब्राउन मत बनाइए क्योंकि वो गरम से हम लोग निकाल के साइड में रख देते हैं ना, तभी वो उस हीट की वजह से फिर से थोड़ा और डार्क ब्राउन बनेगा, जलेगा, तब बाद में उसका कड़वापन आएगा। बस इतना ही। वही घी पे हम लोगों ने क्या ग्रेट करके रखे थे ना, वो लौकी को हम लोग इधर मैं ऐड कर रही हूँ। देखिए आपको इधर थोड़ा सीड्स दिख रहे होंगे, कोई इश्यूज नहीं है गाइस, वो बहुत टेंडर है। आपका कुछ ज़्यादा ये हुआ तो आप निकाल सकते हैं। इधर मैं ऐसा ही रखी हूँ क्योंकि वो बहुत टेंडर है, वो पक जाएगा। देखिए इसको अच्छे से हम लोग फ्राई करेंगे कि तेल छुटने तक हम लोग फ्राई करेंगे, सॉरी घी छुटने तक फ्राई करेंगे। देखिए मैं इधर फ्राई करके लेती हूँ। तब तक के लिए आप इस चैनल को नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करने मत भूलिए और शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। कमेंट बॉक्स में और नया रेसिपी क्या बनाएगा करके कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। देखिए मैंने इधर लीड डाल के थोड़ा ये कर रही हूँ क्योंकि उसके वजह से थोड़ा जल्दी से बन जाता है करके। देखिए मैं इधर फिर से इसको फ्राई करूँगी और भी ये हुआ नहीं है, कंटिन्यू फ्राई करते रही है। देखिए बस अभी ये हो चुका है। इसको मैंने इधर मतलब आधा कप तक मैंने इधर जैगरी ली हूँ। आपको स्वीट ज़्यादा चाहिए तो स्वीट ज़्यादा ले सकते हैं, कम चाहिए तो कम भी डाल सकते हैं, एज एज your wish. ये सबको मैंने ये मेल्ट होने तक इसको मैंने गैस पे स्लो फ्लेम पे इसको मैं अच्छे से मेल्ट करूँगी। कसम से गाइस एक बार आप घर पे ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा बनेगा लौकी का, ये हेल्थ के लिए भी अच्छा है। और मैंने इधर दो टू कप्स नारियल मतलब ग्रेट किए हुआ नारियल को लेके उसको दूध निकाली हूँ, पूरा थिक दूध है, आप देख सकते हैं कितना थिक है करके। एक एक वो लोग ना बनाने के टाइम पे थोड़ा कंसिस्टेंसी थोड़ा ज़्यादा आने के लिए इसको राइस भी थोड़ा फ्राई करके ऐड करते हैं कभी कोकोनट मिल्क निकालने के टाइम पे। मैंने इधर राइस ऐड नहीं की।
ज़्यादा तक। इसलिए इसके लिए मैंने इधर टू टेबल स्पून रवा को घी पे फ्राई करके इसमें डाली हूँ। आप देख सकते हैं थोड़ा वो जाड़ा मतलब थिकनेस आने के लिए। देखिए और ये बॉईल हो रहा है और थोड़ा बॉईल कीजिए। और हम लोगों ने क्या फ्राई करके रखे थे ना कैशू नट्स को, उसको भी ऐड कीजिए। आपको इधर ब्लैक कलर का सीड दिख रहे होंगे वो, लेकिन वो कुछ नहीं है, वो इलायची का सीड्स है। मैंने इलायची को इधर बहुत ज़्यादा क्रश नहीं की हूँ, मैं ऐसा ही डाली हूँ क्योंकि मैं मिला तो बहुत अच्छा लगता है, गुड ब्रेथ भी आता है अच्छे से। इसके लिए मैं वो ऐसे रखी हूँ। मैं इधर नट्स को दिखा निकाल रही थी, बहुत गर्म था क्योंकि मैं वो मिडल लेकर आने के लिए सोच रही थी, लेकिन हुआ नहीं है गाइस। देखिए बस हो गया, घर पे ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा लगेगा आपको और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। एक बार तो चीट फ़ूड तो हो सकता है। देखिए बहुत ढेर सारा घी डाल के सर्व कीजिए।